Hare Krishna, आज मैं आपके साथ kesar pista matka kulfi की रेसिपी शेयर करने वाला हूँ। इस तरह से मटके में सेट की गई हुई कुल्फ़ी इस समर के सीज़न में एकदम बेस्ट रिफ़्रेशिंग का ऑप्शन है और ये बनाने में भी एकदम आसान है, कोई ज़्यादा दिक्कत भी नहीं आती है और बहुत आसान तरीके से ये बन जाती है। तो चलिए अब इस मटका कुल्फ़ी की रेसिपी को हम शुरू करते हैं। तो सबसे पहले एक पैन में आधा लीटर जितना आपको full fat milk लेना है। अभी गैस ऑन नहीं करना है। फिर इसमें हम डालेंगे आधा कप जितना Milk powder और मिठास के लिए डालेंगे एक चौथाई कप जितनी चीनी। और अभी बिना गैस चालू किए हुए सबसे पहले दूध में Milk powder को अच्छे से मिक्स कर लेना है। एक बार अच्छे से मिक्स हो जाए फिर गैस की फ्लेम को ऑन करेंगे और इस कुल्फ़ी मिक्सचर को जब तक ये गाढ़ा ना हो जाए तब तक इसको पकाएंगे। Milk powder डाला है तो ये मिश्रण जल्दी से गाढ़ा हो जाएगा, फिर भी इसको गाढ़ा होने में 10 मिनट जितना समय लगेगा। तो आपको मीडियम स्पीड पर स्पैचुला घुमाते हुए इस मिश्रण को कुक करना है। और कुक होते समय जो साइड में इस तरह से मलाई बनती है वो भी आपको स्क्रैप करके मिश्रण में डालती जानी है, जिससे कुल्फ़ी में एक रिचनेस आएगी। वैसे हमने जो Milk powder डाला है वैसे भी कुल्फ़ी में एक अच्छा सा रिचनेस टेक्सचर आने वाला है, पर ये मलाई भी और ज़्यादा काम आएगी। इस मिश्रण को पकते हुए करीबन 10 मिनट हो चुके हैं और ये अब अच्छे तरीके से गाढ़ा हो चुका है। जैसा हमें कुल्फ़ी के लिए चाहिए वैसा मिश्रण गाढ़ा हो चुका है। तो अब गैस की फ्लेम को हम बंद कर देंगे और स्पैचुला घुमाते हुए पहले इस मिश्रण को थोड़ा सा ठंडा कर लेते हैं। अब इसमें हम 1 से 2 drops केसर के एसेंस डालेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। केसर का एसेंस डालने से एक अच्छी सी खुशबू आएगी और धीरे-धीरे मिश्रण जैसे ठंडा होता जाएगा वैसे और गाढ़ा होता जाएगा, जो कि एक कुल्फ़ी बनाने के लिए आवश्यक है। तो चलिए अब इसको पूरा ठंडा कर लेते हैं। तो मिश्रण यहाँ पे ठंडा हो चुका है और अब आप देखिए पूरा ठंडा होने के बाद इसकी कंसिस्टेंसी एकदम थिक हो चुकी है और ऐसा ही हमें चाहिए। तो अब ये मिश्रण पूरा ठंडा हो चुका है और सेट होने के लिए एकदम तैयार है। तो इस कुल्फ़ी मिक्सचर को सेट करने के लिए यहाँ पे मेरे पास दो माटी के कुल्हड़ है, जो आपको कोई भी माटी कला शॉप पे अवेलेबल है। इसे आप ऑनलाइन भी परचेज कर सकते हो। तो अब इस कुल्हड़ में हम, हम जो कुल्फ़ी बनाई है वो मिश्रण डालते हैं।
मटके में इस तरह से बनाई गई कुल्फ़ी का तो स्वाद ही अलग ही होता है। आपने कभी एक्सपीरियंस ही नहीं किया होगा, ऐसा डिलीशियस स्वाद होता है। तो आपको तो ये रेसिपी घर पर एक बार ज़रूर ट्राई करनी है। तो यहाँ पे मैंने दोनों माटी के कुल्हड़ में कुल्फ़ी वाला मिश्रण डाल दिया और अब इसके ऊपर हम डेकोरेशन के लिए पिस्ता की कतरन डालते हैं, जिससे ये ऊपर से लुकिंग में अट्रैक्टिव लगे। तो यहाँ पे मैंने पिस्ता की कतरन डाल दी और अब इस माटी के कुल्हड़ को इस तरह का एक सिल्वर फॉइल का टुकड़ा लेना है और अच्छे से सील कर देना है। अगर आप बिना सील किए इसे रेफ्रिजरेटर में सेट करने के लिए रखोगे तो ऊपर बर्फ़ की परत जम सकती है। तो इसके लिए इस तरह से सील करना एकदम आवश्यक है और एल्यूमिनियम फॉइल से हम इसको हम सील करते हैं। तो दोनों कुल्हड़ को मैंने अच्छे से सील कर दिया और अब इस कुल्फ़ी मिक्सचर को रेफ्रिजरेटर में आठ घंटे या फिर ओवरनाइट सेट करने के लिए रख देना है। अगले दिन मटका कुल्फ़ी बनके एकदम तैयार है। चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। तो सबसे पहले इसके ऊपर का हम सिल्वर फॉइल निकाल देते हैं। तो यहाँ पे हमारी परफेक्ट मटका कुल, कुल्फ़ी सेट हुई है और खाने में एकदम डिलीशियस बनी है। और जैसा आपने देखा कि इसको बनाने में बहुत ज़्यादा कोई दिक्कत आ ही नहीं वाली है, क्योंकि एकदम इजी रेसिपी है। तो इसे आप घर पर ज़रूर बनाना और इस रेसिपी को ट्राई करना और इसका अनुभव मेरे साथ comment section box में ज़रूर से ज़रूर शेयर करना और कोई प्रॉब्लम हो तो भी लिखना, मैं इसका सॉल्यूशन आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगा। तो इस रेसिपी वीडियो को अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेम्बर के साथ शेयर कीजिए और इस चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए।